Hello students, इसे सुच्छा आपका स्वागत है, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? कवीता, very good, and कवीता को इंग्लिज में क्या बोलते हैं? Poem and rhymes, very good, है ना? चलिए, तो फिर से हम क्या करेंगे? मैं आपको picture दिखाने वाली हूँ और आप क्या करेंगे? guess करेंगे कि हम आज कौन सा Poem पढ़ सकते हैं, ठीक है? तो चलिए, तो ये देखिए, इसमें क्या दिया हुआ है? बंदर है ना? बंदर को इंग्लिज में क्या बोलते है? monkey और ये क्या है? है ना? ये क्या दिया हुआ है? आपका मदारी है ना? तीतर, तो यहाँ पस हम क्या पढ़ने वाले हैं? कुछ आइडिया है आपको? नहीं, आज हम पढ़ेंगे क्या? अकडवक्कर, क्या पढ़ेंगे? अकडवक्कर, I hope कि आपने ये वर्ट पहले भी सुन लिया होगा है ना? अकडवक्कर, तो हम क्या करेंगे? आज अकडवक्कर के बारे में पढ़ेंगे, तो हम क्या करते हैं? सबसे पहले हम क्या करेंगे? poem को read करेंगे, उसे समझेंगे और फिर क्या करेंगे, repeat करेंगे ठीक है, तो चले आज की class हम स्टार्ट करते है अकड़ बकड, अकड़ बंबे बो, असी नबे पूरे सो सो कलोटा, तीतर मोटा, चलमदारी, पैसा खोटा ठीक है, आई होब कि आपको word अच्छे से समझ में आगे होंगे चले इसे क्या करेंगे, एक बर और repeat करते है अकड़ बकड़ बंबे बो, असी नबे पूरे सो सो कलोटा, तीतर मोटा, चलमदारी, पैसा खोटा ऌके, आई होब कि आपको word अच्छे से समझ में आ गए होंगे ठीक है, जितने ज़्यादा हम repeat करते हैं, उतने ज़्यादा क्या होते है चीज़े clear होती जाते है, इसले हम मैं क्या करते हूं आपको ज़्यादा से ज़्यादा repeat करВाती हूं, ठीक है यह आप as a rhyming word भी इसको use कर सकते हो जैसे बोलते है ना छोटा, मोटा वैसे ही अकड, बकड ठीक है ऐसे बहुत भी है कि क्या बोलते है अकड, बकड क्या है दो friends का नाम भी है यह भी बोला जाता है तो यहाँपस हम क्या लेंगे अकड, बकड क्या थे दो दोस्त थे ठीक है औ और वो क्या थे बंबे बो वो कहा जाना चाहते थे अकड, बकड बंबे जाना चाहते थे है ना बंबे क्या है एक city है है ना तो वो कहा जाना चाहते थे city जाना चाहते थे कौन सा city बंबे असी नब्बे पूरे 100 और उनके पास कितने पैसे थे है ना कितने रुपीज थे उन तौ क्या है आपका रायमिंग बेरण रायमिंग बर्डड है वैसे क्या है साल गलोंटा चली पैसा खोटा सॉन हं money उनको मिल रही है, जो rupees उनको मिल रही है, वो क्या है, useless है, खोटा means क्या होता है, useless, वो ऐसा है कि वो फट गया है, है ना, तो वो फट गया रहता है, तो आप क्या कर सकते हैं, वो money को use नहीं कर सकते, इसलिए बोला जा रहा है कि चल मदारी, यहां से चलते हैं, क्योंकि जो प पॉइट कहते हैं, तो पॉइट यहाँ पस क्या कहना चाहते हैं, एक क्विक रिविजन करें, कि अकडबकड दो अच्छे दोस्त थे, वो कहा जाना चाहते थे, बॉम में जाना चाहते थे, और उनके पास किते पैसे थे, असी नवे पूरे सौ रुपय थे, और यहाँ पस सौ तो कलोटा क्या एक रैमिंग वर्ड है और फिर बोल रहे हैं कि तीतर क्या मोटा है और फिर बोल रहे हैं कि चल मदारी पैसा खोटा और मदारी को बोला जा रहा है कि यहां से चलते हैं क्योंकि यह क्या है पैसा खोटा है I hope कि आपको ये पोयम अच्छे से clear समझ में आ गए होंगे तो चले हम क्या करेंगे इसे read करेंगे और आप मेरे साथ क्या करेंगे repeat, okay, ready? अकड़ बकड़ बंबे बो, भसी नबे पूरे सो, सो कलोटा, तीतर मोटा, चलमदारी, पैसा खोटा very good, आपने तो बहुत अच्छे से क्या किया है, मेरे साथ read किया है चले, फिर से इसको एक बार repeat करते हैं अकड़ बकड़ बंबे बो, असी नबे पूरे सो, सो कलोटा, तीतर मोटा, चलमदारी, पैसा खोटा very good, one more time अकड़ बकड़ बंबे बो, असी नबे पूरे सो, सो कलोटा, तीतर मोटा, चलमदारी, पैसा खोटा very good, one more time करें अकड़ बकड़ बंबे बो, असी नबे पूरे सो, सो कलोटा, तीतर मोटा, चलमदारी, पैसा खोटा वेरी गुड ठीक है तो चले एक बड़ और प्राक्टिस करते हैं आप तो बहुत अच्छे से मेरे साथ रिपीट कर रहे हैं लेकिन हमको क्या करना है प्राक्टिस तो वन मोर टाइम अकड बकड बंबे बो पूरे अस भजे इसको कट करना अकड बकड बंबे बो असी नवे पूरे सो सो कलोटा तीतर मोटा चलमदारी पैसा खोटा वेरी गुड वन मोर टाइम अकड बकड बंबे बो असी नवे पूरे सो सो कलोटा तीतर मोटा चलमदारी पैसा खोटा very good, ठीक है, तो one last time क्या करेंगे, हम poem को repeat करते हो, चलिए अकड़ बकड़ बंबे बो, असी नबबे पूरे सौ, सौ कलोटा, तीतर मोटा, चलमदारी पैसा खोटा वाव, very good, आपको ने तो यह जो poem है, वह बहुत अच्छे से मेरे साथ repeat की है and I hope कि आपको यह अच्छे से learn भी हो गया होगा, ठीक है, तो यह तो यहां तक आपने मेरे साथ repeat की है लेकिन इसके बाद भी आपको क्या करनी है, practice करनी है, ठीक है, आप क्या करेंगे, practice करेंगे इसको और अच्छे से learn करेंगे, और अपने parents को, अपनी teachers को, अपने दोस्तों को क्या करेंगे, share करेंगे ठीक है, आज की वीडियो में बस इतना ही, हम मिलेंगे आपको next video के साथ, next poem के साथ, तब तक के लिए, bye bye, take care